हम माएँ, हम बहनें, हम बेटियां, कौमों की इज्जत हमसे है, कौमों की इज्जत हमसे है।
अठारह साल की उम्र में मेरी शादी हो गई तो वो शहीद हारून बिलोर के साथ।
इसके अलावा मैडम ये बताइएगा कि ये इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आप पे एकदम आ गई हैं, मतलब अपनी जॉब, असम्बली, फिर अपना घर, मतलब as a daughter in law, as a mother, as a working woman, as a housewife, तो how do you manage all these responsibilities, कैसे आप मैनेज कर लेते हैं? ऐन से आलम इंसानियत की अलम बरदार है औरत, वाव से वजूद इंसान की बुनियाद है औरत, रे से रानाई कायनात का निशान है औरत, और ते से तुम्हारे मुआशरे की पहचान है औरत। रसूल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
आज आपको।
देखती आंखों सुनते कानों hidden diamonds की तरफ से mahfooz Hussain Siddiqui का अस्सलाम वालेकुम, बखैर रागले। आप भी कहेंगे कि उर्दू प्रोग्राम्स करते करते एकदम बीच में पश्तो, because I really respect our Pathan brothers and fans. And इसके अलावा जो है तो काफ़ी मुझे मैसेज भी आते हैं कि आप पश्तो में भी कुछ ना कुछ बोला करें। आज जो hidden diamonds की तरफ से हम प्रोग्राम स्टार्ट कर रहे हैं, टोटली जो ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं औरत को, और इसके अलावा जो है पखैर रागले इस प्रोग्राम का नाम होगा और इसका जो स्लोगन होगा, औरत हूँ तो क्या हुआ। ऐन से आलम इंसानियत की अलम बरदार है औरत, वाव से वजूद इंसान की बुनियाद है औरत, रे से रानाई कायनात का निशान है औरत, और ते से तुम्हारे मुआशरे की पहचान है औरत। आज आपको इनागुरेशन कह दें इस प्रोग्राम का, जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद है बहुत ही बाइज़्ज़त, बाहया, रिस्पेक्टेबल और सबसे बढ़ के शहदा की फैमिली से उनका ताल्लुक़ है। मेरे लिए बहुत अजीम ख़ातून हैं मोहतरमा जनाब samar haroon bilour साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं मैडम आप?
वालेकुम सलाम, शुक्रिया जी, खैरियत से।
ठीक ठाक। मैडम फ़र्स्ट ऑफ ऑल मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं आपका शुक्रिया कैसे अदा करूं कि आपने इतने टफ स्केजुअल से आपने टाइम निकाल के मुझे दिया।
नहीं, it's my pleasure,
और madam start में आपने सुन ही लिया होगा, ये टोटली औरत को एक ट्रिब्यूट पेश करने के लिए एक प्रोग्राम है, फ़र्स्ट प्रोग्राम है आज, और मेरी दिली ख्वाहिश थी कि फ़र्स्ट प्रोग्राम में मेरी पहली मेहमान samar haroon bilour साहिबा बने।
thank you so much जी।
और मोस्ट welcome madam. और मैडम अपने बारे में ज़रा थोड़ा सा कुछ इस अर्ली अपनी जो है बर्थ, अपनी स्टडी, फैमिली के बारे में काइंडली थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को बताइएगा प्लीज़।
इस तरह है कि मेरी पैदाइश कराची में हुई थी। मैं वहाँ पे एक सिंगल यूनिट फैमिली में हम लोग पले बड़े हैं। मेरे पेरेंट्स दोनों पुख्तून हैं।
साउथ के पी से हमारा ताल्लुक़ है। मेरे दादा जो हैं वो लकी मरवत से बिलोंग करते थे, नाना मेरे बनू से थे और एक सर्टन पॉइंट पर जाके मेरे वालिद जो कि बिजनेसमैन थे उन्होंने सियासत ज्वाइन की और कराची में जब नाइनटीन एटी एट में पंजाबी और मुहाजिर पख्तून राइट्स जो हुए थे, उसके बाद आ, मेरे वालिद ने पंजाबी पख्तून इत्तेहाद के नाम से एक पार्टी बनाई और उससे अपनी सियासत का आगाज़ किया। उस वक्त मेरी एज अबाउट दस साल थी और मैंने बचपन से ही एक सियासी माहौल में परवरिश पाई है। अठारह साल की उम्र में मेरी शादी हो गई तो वो शहीद हारून बिलोर के साथ, और शादी के बाद मैं पेशावर शिफ्ट हुई हूँ। यहाँ पे हम जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते थे। मेरे जो ससुर हैं शहीद बशीर बिलोर, उनके साथ, उनकी वाइफ जो मेरी सास हैं उनके साथ और मेरे दो बच्चों के साथ, और हमारी बहुत अच्छी हैप्पी फैमिली थी। कोई जो फैमिली के जो आप कह सकते हैं आपस में पॉलिटिक्स या ड्रामाज इस तरह का कुछ भी नहीं था। लेकिन जब दो हज़ार आठ में awami national party और पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, उसके बाद जो दहशतगर्दी ने सर उठाया और उसको जिस तरीक़ेकार से मेरे शहीद ससुर ने टैकल किया, उसके बाद बड़े मसाइल मुझे फ़ेस करने पड़े और हमारे ऊपर पै दर पै फैमिली वालों के ऊपर कभी अटैक्स हो जाते थे, सुइसाइड अटैक्स हो जाते थे। अंकल के ऊपर पांच अटेम्प्ट्स हुई हैं, पांचवें अटेम्प्ट में वो शहीद हुए, चार से वो बच निकले थे और मेरे शहीद ससुर के ऊपर ये दूसरा अटेम्प्ट था, तो इस दफ़ा वो जो दहशतगर्द हैं उनका टारगेट बन गए। इसके बाद दो हज़ार अठारह की इलेक्शन कैंपेन के दौरान जब उनकी शहादत हुई इलेक्शन से दस दिन कबल, उसके बाद क्योंकि हमारी फैमिली में हमारे घर में आ, कोई एडल्ट मेल मेंबर नहीं रहा था, मेरे बच्चे छोटे थे दोनों, आ, तो फिर आ, हारून की सीट पे फैमिली ने डिसाइड किया कि मैं एंटर करूँगी सियासी मैदान और मैं कम्पीट करूँगी, और इस तरीके से मैं सियासत में आई हूँ। पिछले तीन सालों से आ, इस चीज़ के बावजूद कि मैं अपोजिशन में हूँ, मैं पेशावर के लोगों की खिदमत कर रही हूँ, उनके लिए भाग दौड़ कर रही हूँ और पेशावर के शहर के ख़ासकर जो जितने भी इश्यूज़ हैं उनके लिए मैं बेशतर जगहों पे आवाज़ उठा रही हूँ।
मैडम ये माशाअल्लाह अल्लाह ताला का एक बहुत ख़ास करम भी है कि अल्लाह ताला ने आपको इतना बड़ा हौसला दिया कि पे दर पे इतने दुखों के बावजूद माशाअल्लाह आपको अल्लाह ताला ने इज़्ज़त बख्शी आप यहाँ। दूसरा एक और चीज़ मेरे माइंड में आ रही थी, इंसान बच्चे ऑब्वियसली जब होते हैं तो उनकी एक ख्वाहिश होती है कि हम बड़े होके ये बनेंगे, मतलब अभी कोई डॉक्टर हो तो स्टेथोस्कोप वगैरह या थर्मामीटर वगैरह लेके घूमते रहते हैं, किसी का आर्मी या एयरफोर्स का हो तो वो जहाज़ के खिलौने वगैरह से खेलते रहते हैं। तो आपका बचपन में ऐसा कोई था स्कूल के फंक्शन में इस तरह डिबेट वगैरह में हिस्सा लेना या पॉलिटिक्स का ऐसा कोई बिल्कुल आपके माइंड में था ही नहीं वो इस किस्म का कुछ?
देखिए, पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट तो मेरा बहुत था, इसलिए कि मैंने आपको बताया मेरे वालिद इरफानुल्लाह मरवत वो भी सियासतदान थे।
माशा
वो सिंध की असेंबली के पहले पख्तून मेंबर थे।
माशाअल्लाह,
फिर मेरे नाना ग़ुलाम इसहाक़ ख़ान थे, उस तरफ की जो मेरी खालू थे, दो मेरे खालू सियासी घरानों से ताल्लुक़ रखते थे। तैमूर झगड़ा साहब जो हैं वो मेरे फ़र्स्ट कज़न हैं, मेरे खाला के बेटे हैं।
जी जी बिल्कुल, माशाअल्लाह,
तो इस तरीके से हमने बचपन से सियासत ही देखी है। ससुराल भी ऐसा मिला कि वहाँ पे भी ये बातें होती थी, तो इन्वॉल्वमेंट और इंटरेस्ट मेरा था। और स्कूल में मैं डिबेट्स में, ड्रामेटिक्स में, सब में हिस्सा लेती थी बड़े बढ़ चढ़ के। मेरे पेरेंट्स ने मुझे बहुत एक भरपूर परवरिश दी है, कभी ये नहीं कहा कि तुम लड़की हो, तुम साइड लाइन हो जाओ, घर बैठ जाओ। जो चीज़ें मेरे भाई ने की हैं वो हमने आ, हम बहनों ने भी की हैं, लेकिन अपने जो पख्तून सोसाइटी का एक दायरा है उस दायरे के अंदर में रह के आ, अपने बड़ों ने जो हमारे लिए लिमिट सेट की हुई थी उन लिमिट्स के अंदर रह के। और आ, मेरा शौक़ था कि मैं एक राइटर बनूँ और या मैं जर्नलिज़्म की फ़ील्ड में आऊँ और या मैं इस तरह की प्रोफेशनल राइटर बनूँ, क्योंकि मुझे हमेशा से लिखने का, पढ़ने का, इन चीज़ों का बहुत शौक़ था। लेकिन किस्मत में ये प्रोफेशन इस तरह से लिखा हुआ था तो आई सपोज़ वो इस तरह हो गया।
सही सही। तो मैडम ये हारून भाई मरहूम के साथ आप कहीं जलसे या इस किस्म की मीटिंग वगैरह पे जाती थी या नहीं उनकी शहादत के बाद आप?
नहीं जी, ये मैंने उनकी शहादत के बाद शुरू किया है। आ, उनकी या मेरे ससुर की जो इलेक्शन कैंपेन्स थी उनमें मैं हिस्सा लेती थी हर पाँच साल के gap से, एज अ फैमिली मेम्बर, जैसे इलेक्शन टू इलेक्शन।
Right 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 madam, right.
लेकिन आ, सियासी फील्ड में मैं उनकी शहादत के बाद।
मैडम बाज़ औक़ात बल्कि अक्सर औक़ात ये देखा जाता है कि बच्चे ज़्यादा अपने मदर से अटैच होते हैं, तो दानियाल भाई और छोटे जो हैं वो ज़्यादा हारून भाई मरहूम से अटैच थे या आपसे?
देखिए, बस हम हमारी तो बहुत छोटी सी फैमिली थी, तो आ, यह है कि दानियाल जो थे आ, बहुत ज़्यादा मेरे ससुर से अटैच थे। वो उनके पहले ग्रैंडसन थे। घर में छब्बीस सालों बाद एक बच्चा पैदा हुआ था, तो अंकल का सारा फोकस, इंटरेस्ट सब दानियाल में हुआ करता था।
ओके, राइट
बाकी तो हम आपस में भी सारे बहुत क्लोज थे।
राइट
अब माँ या बच्चे आपस में नहीं चुन सकते, लेकिन उन उसका जो एक आप कह सकते हैं एक आइडियल या जिनके साथ वो हमेशा टाइम स्पेंड करने के लिए स्ट्रगल करते थे, वो उसके दादा थे।
राइट मतलब दानियाल भाई आफ्टर ट्वेंटी सिक्स इयर्स पैदा हुए।
घर में दूसरा एक हाँ बच्चा हुआ था, तो वो जो मेरे ससुर थे उनकी जान दानियाल में होती थी।
अच्छा अच्छा, माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह,
वो बहुत ज़्यादा पसंद करते थे और बहुत कोशिश करते थे उनके साथ टाइम स्पेंड करने की।
ओके मैडम, राइट, सही। इसके अलावा मैडम ये बताइएगा कि ये इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आप पे एकदम आ गई हैं, मतलब अपनी जॉब, असम्बली, फिर अपना घर, मतलब as a daughter in law, as a mother, as a working woman, as a house wife, तो how do you manage all these responsibilities, कैसे आप मैनेज कर लेती हैं?
देखिए जी, है तो बहुत मुश्किल, क्योंकि घर को भी मुझे फुल टाइम देना पड़ता है, फैमिली को भी देना पड़ता है, फैमिली की जो गमी खुशी का हमारा एक कल्चर है उसको भी देना पड़ता है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली,
लेकिन I think अल्लाह मियाँ ने औरत को इस तरीके से बनाया कि वो मल्टी टास्क कर सकती है।
बेशक बेशक,
और आ, मैं आ, अपनी तारीफ़ में नहीं कहती, लेकिन मैं फ़ील करती हूँ कि आ, मैं क्योंकि एक फ़िलहाल असेंबली की वाहिद इलेक्टेड ख़ातून हूँ, तो मैं अपने हल्के को भी उस नज़र से चलाती हूँ जिस नज़र से मैं अपने घर को चलाती हूँ, शफ़क़त के साथ, प्यार के साथ, थोड़ा सा डिसिप्लिन करके, क्योंकि आप नहीं चाहते कि आपकी सुपरविज़न के नीचे कोई गलत काम हो।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह,
ये औरत की फ़ितरत में है कि वो हर चीज़ को एक चेक एंड बैलेंस में रखना चाहती है। और मैं अपना टाइम बहुत डिवाइड करती हूँ, कोशिश करती हूँ कि हर किसी को, जॉब को भी टाइम दूँ, घर को भी टाइम दूँ, बच्चों को भी दूँ, लेकिन इसमें यह है कि मेरा अपना जो पर्सनल टाइम है वो बिल्कुल ख़त्म हो गया है।
सही सही। व्यूअर्स, मैडम की बात हंड्रेड परसेंट इसलिए भी सही है कि मैं यहाँ आने से पहले काफ़ी कंफ्यूज भी था कि मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था और फिर मैं यही सोच रहा था कि क्या मतलब, लेकिन जिस तरह मैडम ने अपने हल्के की बात की, इतना इज़्ज़त मोहब्बत और शफ़क़त से मुझे मैडम ने जैसे welcome किया, बिल्कुल अपने फैमिली मेम्बर की तरह, वो बिल्कुल मेरी सारी जितनी कन्फ्यूजन थी, जितना मैं मतलब वो था कंफ्यूज था, सब मतलब ख़त्म हो गया मुझसे। और इसके लिए मैं स्पेशली मैडम का thank बोलूँगा।
नहीं जी, ऐसी बात नहीं है।
बहुत कम ऐसे आ, लोग होते हैं। व्यूअर्स, कहा जाता है कि दुनिया में जब आ, बेटी रहमत बन के अल्लाह ताला आ, उसको भेजता है तो वो माँ बाप के लिए जन्नत की दलील बन जाती है। वही बेटी जब बीवी का रूप धारती है तो अपनी अतात और फर्मा बरदारी से ख़ुद जन्नत की हकदार बन जाती है, और जब माँ के आला मकाम तक पहुँचती है तो जन्नत उसके कदमों में डाल दी जाती है। Madam thank you so much, बहुत शुक्रिया।
मैडम मेरा और।
दिल कर रहा है कि मैं खड़े होके आप जैसी शख्सियत को सैल्यूट करूं, और साथ ही एक जुमला है वो मैं कहना चाहूँगा कि samar haroon bilour तुझे सलाम है, बिलाशुबा तो ही मुआशरे की पहचान है। Thank you so much, बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया भाई, thank you so much,
डियर व्यूअर्स, आपको पता है मैं थोड़ा बहुत लिखने लिखाने का भी शौकीन हूँ, तो अभी इसी हवाले से या इस आजकल के दौर के हवाले से दो चार लाइंस मैंने आ, आ, लिखी हैं कुछ दिन पहले। कहते हैं अब तो हर इंसान से डर लगता है, हमदर्द के रूप में शैतान से डर लगता है। अब तो हर इंसान से डर लगता है, हमदर्द के रूप में शैतान से डर लगता है। आ जाती है अचानक उदासी लिए हुए अक्सर, ऐसे आने वाली हर शाम से डर लगता है। और जिसमें आ जाता है गरूर कुछ पा लेने के बाद, ऐसे हासिल किए हुए ऐसे हर मकाम से डर लगता है। और आखिरी शेर है कि तबाह कर देता है जो नस्लों को सुन ले महफूज, तबाह कर देता है जो नस्लों को सुन ले महफूज, ऐसे कमाए हुए हर दाम से डर लगता है। अब तो हर इंसान से डर लगता है, हमदर्द के रूप में शैतान से डर लगता है।
हमारे hidden diamonds की तरफ से, हमारे hidden diamonds की टीम की तरफ से एक छोटा सा पुरखुलूस गिफ्ट मैं मैडम को पेश करूंगा।
thank you so much, thank you, शुक्रिया, thank you ji.
madam कबूल कीजिएगा दिल से। Most welcome, thank you so much once again, बहुत शुक्रिया।
अपना ख्याल रखिएगा, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा, और आपके घर में ख़ातून के रूप में जो भी रिश्ता है उससे इज़्ज़त, मोहब्बत और प्यार से पेश आइएगा। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़, फिर मिलेंगे, फ़ी अमान अल्लाह।
हमसे है, कौमों की इज्जत हमसे है कौमों की इज्जत, हमसे है कौमों की इज्जत, हमसे है कौमों की इज्जत।